मैं प्रफुल्ल झा, आप देख रहे हैं बात पे बात। आज हम कुछ अलग मुद्दे पे बात करने जा रहे हैं, पूर्णिया शहर की बात करने जा रहे हैं, कोसी सीमांचल की बात करने जा रहे हैं। आखिर यहाँ की जो युवा पीढ़ी है वो इसमें गांजा और अन्य जो मादक पदार्थ हैं उसके गिरफ्त में क्यों आ रहे हैं, क्यों युवक भटक रहे हैं, युवा भटक रहे हैं? आखिर जो राजनीतिक दल हैं, आखिर जो समाजसेवी हैं, आखिर जो कहते हैं कि हम समाज के प्रहरी हैं, वो इन युवाओं को एक सही दिशा पे क्यों नहीं लेके जा रहे हैं? प्रशासन क्या कर रही है, आखिर इसको रोकने में क्यों प्रशासन विफल हो रही है? इन सारे चीज़ों पे अब आज हम बात करेंगे। लेकिन आपको एक आंकड़ा बताते हैं, एक इसके बारे में बताते हैं कि पूर्णिया शहर में जो स्मैक का धंधा है वो बड़ा ही फल फूल रहा है। यहाँ के जो युवा पीढ़ी हैं, जो यहाँ के युवक हैं, इस जहर के नशे में अपने आप को आदी बनाते जा रहे हैं। नशा करने वाले तमाम लड़के जो हैं वो आपराधिक भी घटना में कहीं ना कहीं उनकी संलिप्तता होती है और कई ऐसे परिवार हैं जिनको इस नशे के कारण उस परिवार को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा है, उनके जो बच्चे हैं वो गलत रास्ते पे चले गए हैं। ये पूर्णिया शहर की अगर बात करें तो शहर के पॉलिटेक्निक चौक, रामनगर पॉलिटेक्निक चौक और रामनगर लाइन बाजार, ये ऐसे इलाके हैं जहां स्मैक का जो धंधा होता है वो काफ़ी जोर शोर से फल फूल रहा होता है। जीरो माइल को भी ले लें, लाइन बाजार को ले लें, खुश्की बाग, कटिहार मोड़, यहाँ पे तो कई बार पुलिसिया कार्रवाई भी हुई है, पुलिस ने कई ऐसे युवकों को गिरफ्तार किया है। इसके आदी हैं ऐसे युवक। 100 और 500 रुपये के ये जो स्मैक का जो कहता है कि वो एक पुड़िया होता है, छोटा सा पुड़िया होता है, जिसको लेने के लिए ये लोग अपराध भी करते हैं। इन तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए आज हमारे साथ जुड़ेंगी समाज सेवी पंकजा कुमारी। लेकिन इससे पहले आपको ये वीडियो देखना जरूरी है कि आखिर हमारे जो युवा हैं वो क्यों भटक रहे हैं, उसके लिए क्यों नहीं ऐसे समाज सेवी, ऐसे नेता जो राजनेता हैं, जो समाज को कहते हैं कि अच्छी दिशा में लेके जाएंगे, वो आगे क्यों नहीं आ रहे हैं, जन जागरूकता क्यों नहीं फैला रहे हैं? आखिर युवा भटक रहे हैं, ये देश के भविष्य है, इसको सुधारने के लिए कौन आगे आएगा? आप इस वीडियो को देखिए, इसके बाद हमारे इस फोन लाइन पर जुड़ेंगी समाज सेवी पंकजा कुमारी।
बोलो, बैठो वहाँ तुम लोग, बोलो गिर नहीं गया, उठाओ उसको, बोलो कहाँ से किससे खरीदा वो बोलो तुम लोग।
हाँ, आफ्ताब से खरीदा।
तो किससे खरीदा? क्या नाम है, पूरा नाम बोलो।
पूरा नाम बोलो उसका।
यहाँ तक क्या बोले बाबू?
बोलो, कोई दिक्कत नहीं, बोलो। उसका नाम पूरा बताओ।
देखो बोलो तुम लोग को हम वीडियो नहीं बताना।
हाँ बोलो।
मेरा नाम नशा आलम, मेरा घर लाइन बाजार है। हम 15,000 स्मैक लाए थे जो आफ्ताब उर्फ राजा और रिशु उर्फ तुषार सिंह को दिए थे।
हम्म हम्म
उसमें से पैसा मतलब पूरा पैसा वो नहीं दिया था, 10,000 रुपया मिला था और 5,000 रुपया लेने के लिए आए थे।
कितना पैसा मिला था?
तो राजा और रिशु लोग से पैसा लेने के लिए आए थे, वही सबसे पैसा नहीं दिया।
तुम लेने के लिए यहाँ किससे आए थे? अच्छा जी हाँ।
अभी मोहल्ला के लोग हमको पकड़ लिया, मेरे जेब में 2-3 हज़ार का स्मैक मिला है, जिसमें हम बोले कि भैया आज के बाद ये गलती नहीं होगा, आज के बाद ये गलती अगर होता है हमसे या मेरे जेब में पुड़िया मिलता है तो ये लोग हमको थाना के हवाले कर देंगे।
हम्म हम्म हम्म
ठीक।
और लॉकडाउन का उल्लंघन करके आए थे।
हाँ, एक मिनट,
राजा बाड़ी से
रखिए, हो गया।
ये गाड़ी इनका ये है,
अब भैया सुनिए, गाड़ी गाड़ी बाप के नाम पे है मुन्ना भैया।
गाड़ी नंबर।
कोई दिक्कत नहीं, गाड़ी नंबर तो।
मतलब आप लोग तो हद कर रहे हैं मुन्ना भैया, समझे ना? मतलब पूरा मतलब हम लगता है क्राइम कर दिए।
जी पंकजा कुमारी जी, हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है?
जी, आ रही है आपकी आवाज प्रफुल्ल जी।
पंकजा जी, आपसे पहला सवाल है कि आप तो स्मैक के बारे में जानती होंगी, आप समाज सेवी भी हैं, काफ़ी जन जागरूकता वाले कार्यक्रम अभियान में आप कदम से कदम मिला के चली भी हैं। तो आज के युवा पीढ़ी भटक रहे हैं, इस पे आप क्या सोचती हैं? कई घर बर्बाद हो रहे हैं।
ये बिल्कुल सही है कि अभी पूर्णिया में काफी ये स्मैक का धंधा जो है काफी जोर शोर से चल रहा है और इसमें काफी युवा पीढ़ी के लोग, जैसे 16-17 साल के जो लड़के हैं, वो उनकी संलिप्तता दिखाई पड़ रही है।
जी
तो ये हमारे समाज के लिए काफी दुष्प्रभाव पड़ रहा है कि आखिर युवा जो इस रास्ते में जा रहे हैं, स्मैक में के धंधे में जा रहे हैं और इस तरह का कारनामा कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये क्राइम जो आज बढ़ रही है और पूर्णिया में जो आज देख रहे हैं आप लगातार छिनतई, डकैती और जैसी घटनाएं हो रही है, तो कहीं ना कहीं इनकी संलिप्तता हो सकती है और ये काफी दुखद है कि समाज किस ओर जा रहा है हमारा।
जी तो इसके लिए तो जैसे कि 15 साल से 28 साल के युवक हैं जो अपने स्कूल के लिए निकलते होंगे, कॉलेज के लिए जाते होंगे, या परिवार में वो एक सक्रिय सदस्य होंगे अपने जीविकोपार्जन, परिवार के जीविकोपार्जन करने के लिए, तो ऐसे युवकों को पुलिस क्या कर रही है? पुलिस पे कितना भरोसा जताती है ऐसे युवकों को? कम से कम जो पुलिस है वो समाज की प्रहरी है, वो तो कम से कम इस युवकों को भटकते हुए रास्ते से आप सही रास्ते पे ला सकती है।
बिल्कुल आपका कहना सही है कि प्रशासन अगर थोड़ा ध्यान दे इसके ऊपर और इसको अगर सीरियसली ले तो इस पे काफी हद तक कमी लाई जा सकती है। मैं तो शुरू से ही मैं इस मामले को लेकर उठा रही हूँ और मैं बोल रही हूँ कि आज पूर्णिया में जो इतने सारे स्मैक के हो रहे हैं, इस पे पूर्णिया प्रशासन को काफी ध्यान देने की आवश्यकता है। और जो भी लड़के और जो भी गिरोह इसमें फंस रहे हैं तो वो निश्चित रूप से कहीं ऊपर तक की हाथ है या फिर दूसरे जगह से जो आपके स्मैक के सारे सामान आ रहे हैं पूर्णिया में, तो उससे भी छानबीन करने की आवश्यकता है।
नहीं, मुझे तो जहां तक पंकजा जी पता चला है कि ये बंगाल से सटा हुआ एरिया है अपना पूर्णिया और कोसी सीमांचल का एरिया है, जो दालकोला एरिया पड़ता है वहां से ये इसका कारोबार होता है। कई युवक तो क्या कहता है इसको बेचने का भी काम करते हैं। मेरे पास जो रिपोर्ट आ रही है वो 100, 200, 500 रुपया में क्या कहता है वो इस धंधे को, इस पुड़िए को खरीदते हैं और अगर वो पूरा नहीं हो पाता है तो फिर वो क्राइम की ओर रुख करते हैं। तो और पुलिस यहाँ पूर्णिया के जो पुलिस अधीक्षक हैं, जो पुलिस है, वो मॉनिटरिंग टीम भी बनाई हुई है इसको लेके। तो क्या आपको लगता है वो मॉनिटरिंग टीम काम नहीं कर रही है?
जी, मॉनिटरिंग टीम काम अगर कर रही है, अगर चलिए मान रहे हैं कि अगर पूर्णिया प्रशासन इसके लिए पूरी तरह से आगे आ रही है, तो फिर ये क्यों हो रहा है? ये सोचने वाली बात है कि आखिर ये बढ़ क्यों रहा है, लोग इससे परेशान क्यों है? हर जगह से आए दिन खबर आती है कि यहाँ स्मैक हो रहा है, यहाँ स्मैक का धंधा हो रहा है, यहाँ पे इस तरह की कालाबाजारी हो रही है, तो फिर ये क्यों हो रहा है? आखिर ये कहीं ना कहीं पूर्णिया प्रशासन से भी चूक हो रही है, तभी ये मामले बढ़ रहे हैं।
चूक हो रही है तो, लेकिन जो एरिया है आप कह सकते हैं कि समाज सेवी लोग भी हैं, जो जिस एरिया में समाज सेवी लोग रह रहे हैं, जो समाज के लिए बोलते हैं कि हम प्रहरी का काम करते हैं, उन लोगों का भी तो दायित्व है कि ऐसे एक जन जागरूकता का अभियान चलाए इन युवाओं के प्रति स्कूल कॉलेजों में कि आप पूर्णिया को कम से कम उड़ता पूर्णिया नहीं बनाएं। इसमें के इस बड़े रैकेट है जो सरगना है जो इस तरह के काम कर रहे हैं उसका पर्दाफाश होना चाहिए, जेल के सलाखों के पीछे जाना चाहिए और जो एक मैसेज जाना चाहिए समाज में समाज सेवियों के माध्यम से, उस तरह का काम नहीं हो पा रहा है पूर्णिया में।
देखिए, आम आदमी जो कोई भी है, जो इस तरह के जिनके आसपास ये सारी चीजें हो रही हैं, वो लोग काफी परेशान है इससे। और मुझे भी सूचना मिली है कि इस तरह की काफी घटनाएं हो रही है, ये स्मैक वाली नशे व नशा गिरोह की लोगों के द्वारा किया जा रहा है, जिसमें आए दिन रास्ते से जाने वाले लोगों को भी परेशानी का सामना उठाना पड़ रहा है। और वहाँ के ही जो स्थानीय निवासी है उनके द्वारा भी एक दो स्टेटमेंट और वीडियो बना के भी शेयर किया गया है, जिसमें कि काफी पहले, इससे पहले भी कुछ मीडिया के लोगों ने भी इसको लाया था हाईलाइट में कि हाँ इस तरह की पूर्णिया में हो रही है। तो ये बहुत काफी चिंताजनक बात है कि उसके बावजूद भी अगर इसके पीछे क्यों नहीं सुधार हो रहा है, तो इसके पीछे मैं आप लोगों के से आग्रह करूंगी कि आप लोगों के द्वारा मैं प्रशासन, पूर्णिया प्रशासन से भी आग्रह करूंगी, माननीय एसपी साहब से आग्रह करूंगी कि वो इनको अपने संज्ञान में लेकर और इस पे सीरियसली कोई कार्रवाई करे, तभी ये नशा गिरोह वाली जो है ये बंद हो सकता है।
सही सटीक जानकारी रहेगी पुलिस के पास में तब ना पुलिस कार्रवाई करेगी। लेकिन जो एक पारिवारिक रूप से कहा जा सकता है, सामाजिक रूप से कहा जा सकता है कि समाज का एक बहुत बड़ा रोल होता है ऐसे जो युवक जो इस रास्ते पे भटक गए उनको सुधारने के लिए। मैं बार बार आपसे पूछ रहा हूं कि उसको सुधारने के लिए सामाजिक स्तर पर क्या काम किए जाने चाहिए।
सामाजिक स्तर पर देखिए, सबसे पहले तो जो स्थानीय लोग जहां जिनकी सूचना में ये सब काम हो रहा है, कि जिनको जानकारी है कि यहाँ पे स्मैक का धंधा होता है, तो उनको सबसे पहले ये सारा वीडियो बनाए या फिर लोगों को जहां आपको लग रहा है कि इस जगह पे इस तरह की कारनामे हो रहे हैं तो ये तुरंत प्रशासन को सूचित करना चाहिए। वहाँ के जो स्थानीय निवासी हो उनको सूचना देना चाहिए कि पूर्णिया प्रशासन पुलिस को सूचना देना चाहिए कि यहाँ पे स्मैक का कारोबार हो रहा है, और तब उस पर पुलिस की कोई कार्रवाई होती है। ये तो आम लोगों की भी बनती है कि उससे इसको देखें और अपने तरीके से इसको खत्म करने की कोशिश करें। लेकिन तो मैं ये कहना चाहूंगी कि जहाँ कहीं भी है कि पूर्णिया प्रशासन के आखिर क्यों ऐसा, कहीं ये तो नहीं हो रहा है कि कहीं उनके जानकारी में भी ये सब हो रहा है, या फिर अगर जानकारी नहीं है तो फिर ये क्यों नहीं बंद हो रहा है?
एक चीज है कि पूर्णिया पुलिस ने लगातार कार्रवाई की है। कटिहार पूर्णिया के रास्ते नेपाल बॉर्डर पर भी ट्रक जो डिलीवरी होने जा रहा था उससे बड़ी खेप का क्या 8 लाख मूल्य से भी ज़्यादा स्मैक पकड़ा गया था पिछले साल। इसके बाद से आप कह सकते हैं कि जो 3200 बोतल कोरेक्स का जो एक प्रतिबंधित कफ सिरप है उसको भी लाइन बाजार से बिहार टोकी रोड से पुलिस ने जब्त किया था। अगर पुलिस को जानकारी मिलती है तो फिर कार्रवाई की जाती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि हम और आप जो समाज के लोग हैं, जो जनप्रतिनिधि हैं, जो इन युवाओं पे भविष्य है, वो क्या कर रहे हैं, उनकी दायित्व क्या बनती है ऐसे युवाओं के लिए?
देखिए, उनकी दायित्व तो बनती है, ये तो हम जैसे हम समाज सेवी हैं, अगर हम लोगों के अभी जैसे मालूम चला हमें कि इस तरह की काफी घटना हो रही है स्मैक वाली, तो हम खुद इसके खिलाफ हम अभी आईजी साहब को आवेदन देने के लिए जा रहे हैं कि कम से कम इस चीज पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान दें कि आखिर ये क्यों हो रहा है। तो एक समाज सेवी होने के नाते और एक स्थानीय निवासी जो भी आम नागरिक है, उनसे मेरा यही आग्रह है कि अगर उनके जानकारी में हो तो कम से कम एक आवेदन अपने पुलिस अधीक्षक या फिर आईजी साहब तक जरूर पहुंचाए, या फिर स्थानीय थाना में भी सूचना दें।
देखिए पंकज, ये ऐसा है कि महिलाएं जो होती हैं उनका बहुत रोल होता है समाज में, और किसी की माँ होती हैं, किसी की बहन होती हैं, किसी की पत्नी होती हैं, किसी की भाभी होती हैं, उनका रोल होता है। तो अगर बच्चे बिगड़ रहे होते हैं तो महिलाओं का दायित्व बनता है कि उन बच्चों से पूछे कि आखिर क्यों इस तरह के आप हैबिट आदत बना रहे हैं, उसको आप सामने लाएं, अपने उनके जो घर के गार्जियन उनके पास रखें, अगर उनसे नहीं होता तो फिर समाज के पास लाएं। तो इससे क्या होता, मेरे ख्याल से जो लगता है एक प्रेशर बनना चाहिए, और वो कहीं ना कहीं लगता है कि अभी पूर्णिया में इसकी आवश्यकता है।
बिल्कुल आपने सही कहा, घर से ही बच्चों को हर चीज की सीख मिलनी चाहिए। ये तो सबसे बड़ी जिम्मेवारी पहले माँ बाप की होती है, फिर समाज की होती है कि अगर बच्चे आपके किसी गलत रास्ते पे जा रहे हैं तो पहले परिवार का दायित्व बनता है कि उससे देखे कि उन कहाँ कौन गलत कर रहे हैं या फिर क्यों इस तरह से हो रहा है, हमारे बच्चे क्यों भटक रहे हैं। फिर समाज की जिम्मेवारी।
जब तक अगर आप साथ में साथ मिला के नहीं चलिएगा, अगर समाज सेवी हैं, चाहे समाज के प्रहरी हैं, चाहे आप किसी भी एंगल से समाज के साथ जुड़े हुए हैं, तो आपको आगे आना होगा। ऐसे जो कारोबार चल रहे हैं, चाहे स्मैक का हो, चाहे गांजा का हो, चाहे आप कह सकते हैं कि जो प्रतिबंधित कफ सिरप है उसका हो, उसके लिए आपको समाज के लोगों को आगे आना होगा और पुलिस से को कोऑपरेट करना होगा इसको लेके। अब पूर्णिया शहर के विभिन्न थाना क्षेत्र हैं, सदर थाना, सहायक थाना, मरंगा थाना क्षेत्र, आप मुफस्सिल थाना क्षेत्र, के नगर थाना क्षेत्र, इन सारे इलाकों में ये एक जाल सा बन गया। और आज तक मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा कि कार्रवाई तो पुलिस ने की है, लेकिन आज तक पुलिस या कार्रवाई में जो मुख्य सरगना है उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। ये सबसे बड़ा सवाल है। और शाम के समय में जब आप मरंगा थाना क्षेत्र के अंतर्गत जाइएगा तो कई जगह है, ऐसे कांग्रेस का ऑफिस के बगल में जो ग्राउंड है वहाँ पे स्मोकियों का एक बड़ा सा झुंड रहता है, उसमें समूह में ये लोग स्मैक करते हैं। अगर पैसे की कमी रहती है तो फिर अपराध भी करते हैं। आप कह सकते हैं रंगभूमि के मैदान के इलाके में, शास्त्री नगर के इलाके में, माधोपारे के इलाके में, कटिहार मोड़ के इलाके में। और ये इसमें जो युवक हैं वो 15 साल से 28 साल के युवक हैं। तो कहीं ना कहीं लगता है कि ये गलत रास्ते पे जा रहे हैं पंकजा कुमारी। तो इसको कैसे आप लोग भी एक मुहिम चलाने का मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगा कि एक मुहिम चलाइए। आप लोग एक महिला हैं और समाज को आपने काफ़ी कुछ दिया है, और इस मुहिम के तहत ऐसे जो युवक हैं जो भटक गए हैं, जो अपने रास्ते को भटक कर कहीं और गलत रास्ते में चले गए हैं, उनको लाने का काम कीजिए। हम चाहेंगे और दर्शकों से चाहेंगे कि आप अपनी एक अपील करें जो कि आप पूर्णिया शहर कम से कम ये जाने कि ये कितना खतरनाक है।
जी जी, बिल्कुल सही कहा आपने।
आपकी अपील कुछ होगी यहाँ के पूर्णिया वासियों के लिए?
पूर्णिया वासियों से जो भी युवक हैं इस गिरोह में जो फंस चुके हैं, मैं उनसे अनुरोध करती हूँ कि ये अभी इस तरह के जो स्मैक वाले गिरोह में फंसे हुए हैं, वो कम से कम समाज को एक गलत चीज देखा जा रहा है, समाज एकदम गलत रास्ते पे जा रहा है, जिससे कि आज देखिए चोरी छिनतई सब कुछ हो रहा है और युवा जो इसमें संलिप्त हो रहे हैं, ये हमारे लिए काफी दुख की बात है। तो मैं पूर्णिया के शहरवासियों के सभी लोगों से अपील करती हूँ कि जहाँ अपने आसपास अगर इस तरह की चीजें दिखाई दे, इस तरह की घटना देखते हैं, तो आप खुद इस पे कार्रवाई करें या फिर अपने स्थानीय प्रशासन को सूचित करें। और जब तक हम आप मिलकर इसके खिलाफ नहीं आवाज उठाएंगे तब तक शायद ये पूर्णिया से खत्म नहीं होगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद पंकजा कुमारी हमसे जुड़ने के लिए और अपनी बातों को रखने के लिए।
जी जी जी, thank you so much.
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थी हमारे साथ में समाज सेवी पूर्णिया से पंकजा कुमारी। स्मैक के जो धंधे में 15 साल से 28 साल के युवक लगातार इसके शिकार हो रहे हैं, लेकिन आज तक पुलिस के हाथों जो मुख्य सरगना है वो नहीं पकड़ा गया है। कहा जाता है कि स्मैक के नशे के कारण कई ऐसे घर हैं जो बर्बाद हो गए। आपको इससे पहले मैं आपको जो कार्यक्रम से शुरुआत करने से पहले मैंने आपको वीडियो दिखाया था, आप देखिए कैसे युवक इस पे किस तरह इस भटक गए हैं रास्ते, उसको सही रास्ते पे लाने के लिए हमारा और आपका सभी का दायित्व है, जो समाज से जुड़े हुए लोग हैं, चाहे जनप्रतिनिधि हो, चाहे समाज सेवी हो, चाहे समाज के प्रहरी हो, चाहे हर एक युवा अपने दोस्त को, अपने जो निकटतम लोग हैं, जो परिवार के सदस्य हैं, ऐसे लोगों को एक सही रास्ते पे समझा के, बुझा के, इसके हानि के बारे में बता के इस आप जंजाल से इसको आप बाहर ला सकते हैं। यही पूर्णिया और कोसी सीमांचल के लोगों की मांग है और हम प्रयास करते हैं इस अपने कार्यक्रम के माध्यम से कि जो ऐसे युवक हैं वो कम से कम समझें और जो गलत रास्ते पे चले गए हैं इसके हानि को भी समझें, क्यों अपनी ज़िंदगी को आप ख़राब कर रहे हैं। हम इस प्रोग्राम में इतना ही कहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।